तो गैस जैसा की पहले हमने अभी तक देखा कि तांजीरो अपनी बीधिंग टेकनीक में बहुत जादा माहिर हो जाता है और उसे देखर जिनिट्सू और इनुजू के ये भी ट्रेनिंग करना शुरू कर देते हैं अब कुछ दिनों बाद हम एक बहुत अजीब सी जगा को देखते हैं जिसमें बहुत सारे कमरे होते हैं यहां एक लोवर सिक्स डीमन को बुलाया जाता है जो कि उन 12 कुजू किस में से एक है घर में सितार बजने की आवाज आ रही होती है और उसके सामने एक डीमन बैठी होत इदर से उधर हो जाता है और सभी लोवर कुजू की एक ही जगाप पर आकर खड़े हो जाते हैं पर किसी को समझ में नहीं आता कि आखिरी चल के रहा है अब सभी लोग सामने देखने लगते हैं और उस सितार वाली डीमन के पास इने एक और फीमेल डीमन दी खाई दिती है और लोवर सिक्स को समझ में आ जाता है कि ये असल में मोजान है जिसने अपनी पैचान छुपाने के लिए एक औरत का फेस लिया हुआ है यहां पर आई एक लोवर रैंकी किजू की मोजान से माफी मागने लग जाती है सारी हमें मालूम नहीं था किये आप हो मास्टेर प्लीज हमें माफ कर दो मुजान उसे चुप करते हैं बोलता है जब तक तुम्हें बोला ना जाए तब तक अपना मूँ बंद रखो समझी तुम्हारी बातों से मुझे कोई फरक नहीं बढ़ता तुम्हें बस मेरे सवालों का जवाब देना है लोवर फाइफ का डीमन रूई मर चुका है और वह सभी से पूछता है तुम सभी डीमन सितने कमजोर के हो तुम्हारा कुजूकी बनना काफी नहीं है और लोगों कुमारो ताकतवर बनो तब ही तुम मेरे किसी काम आप होग अगे बोल लोवर सिक्स डीमन ये सुनकर डर जाता है बाई ये इसके मन की बाते बढ़ रहा है और सोचता है और तब ये सब क्यों हो रहा है जबकि उसने 12 खुजूकी बनने के लिए इतनी मेहनत की है क्या इसका भी यह हयाल होने वाला है और मुजान एक लूजूकी डीमन 4 से पूचता है क्या तो मुझ से जादा डीमन स्लेर से डरती हो lower 4 रोते हुए मना करने लग जाती है लेकिन मुजान उसकी कोई भी बात नहीं सुनता और बोलता है जब भी तुम्हारा सामना किसी डीमन स्लेर या हाशिरा से होता है तो तुम्हारे दिमाग में सिर्फ भागने के थोड़ साते है lower 4 और भी जादा रोने लग जाती है और बोलती है नहीं मास्टर मैं ऐसा नहीं सोचती मैं आपकी लिए कुछ भी कर सकती हूँ लेकिन मुजान को सच पता होता है कि ये एक नंबर की फटो है और ये उस डीमन को भी कुचल कर मार देता है lower 3 अब सुचता है अब बोई फाइदा नहीं अगर हम मुजान की हाँ में हाँ भी मिलाएं तो ये तब भी हमें मार डालेगा और इससे लड़ने की हमत मुझ में नहीं है अब बस एकी रास्ता है यहां से भाग जाने का और lower 3 अचानक से जम करता है और अपने पूरी जल लगा कर वहां से भागने लगता है मुजान के सामने बैठी एक और lower 1 की डीमन उसे देख दी है और हसते हुए सोचती है ये कितना बेवकूफ है lower 3 को लगता है कि ये बस यहां से अब निकल जाएगा और तब ही उसका गला कट जाता है और वो देखता है कि मुजान उस तक पहुँचे चुका है और वो सोचता है कि ये कैसे मुझे तो किसी के हिलने तक की आवास नहीं मुजान यहां पर कैसे पहुँचा और ये अपनी बोड़ी को फिर से रीजनरेट करने की कोशिश करता है मगर वो भी नहीं कर पाता मुजान उसकी गर्दन को लिकर वापिस अपनी जगा पर आ जाता है और बताता है क्योंकि तुम lower rank की कुजू की मेरे किसी भी काम के नहीं हो इसलिए आज मैं तुम सभी को मारने वाला हूँ अब बस अपर rank वाले डीमन्स ही जिंदा रहेंगे अब मुजान के सामने दो डीमन्स पैटे थे और मुजान उनसे उनकी आखरी इच्छा पुछता है तो lower two पहले ही उसके सामने अपने हाथ जोड लेता है और मुजान से थोड़ा सा टाइम मांगता है कुछ कर दिखाने के लिए मुजान उसे पुछता है कितना टाइम चाहे तो मैं जिस पर lower two बोलता है मुजान सर अगर आप मुझे अपना थोड़ा सा बलट दे दोगे तो मैं और भी ज़्यादा strong मैं जाओंगा मुजान को ये सुनकर और भी ज़्यादा गुसा जाता है और उसे ऐसा लगता है कि ये डीमन इसे order दे रहा है कीसे क्या करना चाहिए और मुजान उसकी बात बिना सोचे समझे सीधा उसे मार देता है मुजान अब उस आखरी डीमन से पूछता है तुमारे आखरी शब्द क्या है डीमन स्माइल करते हुए हाथ जोड लेती है और बोलती है मुझे सोचने दीजिए ये मेरा सौबाग या है कि मैं आपके हाथों से मर रही हूँ और ये आपका एहसान है कि आपने मुझे आखरी तक बचा कर रखता मैं तुमें बहुत सारा बलड दे रहा हूँ अपना हो सकता है कि तुमारी बॉड़ी इस बलड को जहिलना पाए और मर भी जाओ पर अगर तुम जिन्दा बची तो तुम सभी के सभी हाशी रास को मार सकती हो अभी तुम मेरे काम की बनोगी और मुजान वहाँ से जाने लगता है और उसके पास बैटी सितार वाली डीमन सितार बजाकर दुबारा से पूरा का पूरा घर इदर से उदर करने लग जाती है मुजान चला जाता है और लोर रैंक वाली डीमन तरबती हुई नीचे गर जाती है पर वो इस ब्लड को बरदाश्ट कर लेती है मुजान के ब्लड के साथ ही मुझे कुछ और भी मैसूस हो रहा है अपनी बॉडी में और उसे अपने आखों के सामने तांजीरो की शकल दिखाई देने लग जाती है और ये समझ आती है कि इसे इस बच्चे को खतम करना है और इसके बाद इसे मुजान का और भी ब्लड मिल सकता है इधर दूसी तरफ सुबे सुबे तांजीरो इनसुके और जिनिट्सो को उठाने के लिए उनका क्रोव वहां पर आता है ये उनका अगला मिशन लेकर आया था और बताता है कि इन तीनों को मुगेन ट्रेन में जाना है क्योंकि वहां पर बहुत सारे इंसिडेंट्स हो रहे हैं और अभी तब 40 लोग ट्रेन से गाइब हो चुके हैं तो इन्हें रेंगो के सत मिलकर वेस्ट की तरफ जाना है अब थोड़ी दिर बाद शाम हो जाती है और मास्टर शिनोबू के साथ कुछ बात कर रहे होते हैं और वो बताते हैं कि उसने तांजिरो और उसके दोस्त को मुगेन ट्रेन के मिशन पर लगा दिया है जैसा कि शिनोबू ने उन्हें सुझेश्ट किया था और पूछते हैं शिनोबू तुमने ऐसा क्यूं कहा और शिनोबू से तांजिरो के डैड के बारे में बताती है जो कि फायर ब्रीधिंग किया करते थे ये सुनकर मास्टर थोड़े से शौक हो जाते है शिनोबू बताती है इसलिए तांजिरो का रेंगो के साथ रहना उसके लिए फायदे मन भी रहेगा क्योंकि वह एक लेम हाशिरा है और सबसे जदा इंपॉर्टेंट बाद तांजिरो का सिरफ एक ही परपस है मुजजान को हराना और देखता है कि वो ही अकडू लड़का है जो कि इसके साथ फाइनल सिलेक्शन में था और बतमीजी से बात किर रहा था तांजिरो से हेलो बोलता है परे लड़का चुप चाप महां से चला जाता है कि ये कोई डीमन है और जिनिट्सू के बताने पर भी ये नहीं समझता कि एक ट्रेन है भाई और जिनिट्सू तांजिरो से कहता है भाई तांजिरो यार समझाया रिसको थोड़ा और तांजिरो इनो सुके को बोलता है हो सकता है कोई डीमन नहीं बेलकि कोई एंजल हो जिस पर जिनित्सु को पता चलता है कि तांजिरो भी एक नमबर का धकन है इसे भी कुछ नहीं पता ट्रेन के बारे में इनोसु के अपने सिर से उस ट्रेन पर हमला कर देता है और पूलिस वहां पर आ जाती है इने पकड़ने के लिए ये क्या हरकते हैं कर रहे है तुम और जिनित्सु इन दोनों को लेकर वहां से भागने लगता है और चुप जाते हैं इतीनों तबी ट्रेन चलने लग जाती है और तीनों को पकड़ना है उस ट्रेन को पर अभी भी पुलीस स्टेशन पर इने ढूंड रही होती है लेकिन इनसु के भाकर ट्रेन के अंदर चड़ जाता है तांजिरो भी ऐसा ही करता है ट्रेन के अंदर हम फ्लेम हाशिरा को बैठा हुआ देखते हैं और ये लोवर वन डीमन ट्रेन के ऊपर खड़ी होती है और अब ये तीनों रेंगोकू के पास पहुंच जाते हैं और देखते हैं कि ये दबा कर खाना खारा होता है रेंगोकू तांजिरो को देकर पहचान जाता है कि ये तो वही है भाई तांजिरो उसे और अपने दोस्तों का नाम बताते हुए उसे बोलता है हेलो सर हम आपका साथ देने आये यहाँ पे और तांजिरो रेंगोकू के पास अकर बैठ जाता है और उससे हिनोकामे के बारे में पुछता है जिसका यूज करके उसने fire breathing की थी रेंगो को बोलता है नहीं तांजिरो भाई, मैंने तुसके बारे में आस्तर कुछ नहीं सुना और फिर रेंगो कु तांजिरो से उसकी तलवार का कलर पुछता है और तांजिरो से बोलता है यह सुनकर रेंगो कु हसने लग जाता है और बोलता है मैंने इस कलर की तलवार वाले को कभी नहीं देखा जैनिट्सू से बहुत मुश्किल से कंट्रू करता है आप अंदरा के बैठ जा रेंगुकू से बोलता है तुम्हें चौकर ना रहना चाहिए डीमन्स कभी भी आ सकते हैं ये सुनकर जैनिट्सू के होश उट जाते हैं उसे लग रहा था कि ट्रेन में बैठकर ये लोग डीमन के पास जा रहे हैं पर उल्टा डीमन्स इस ट्रेन के अंदर आने वाले हैं ये सुनकर जैनिट्सू बहुत ज़र डर जाता है क्या बाई और अब सोचता है कि इसे यहाँ पर नहीं आना चाहिए था रेंगुकू बताता है कोच्छे समय पहले से इस ट्रेन के अंदर से 40 लो बे में चला जाता है और फिर अचानक वहाँ पर एक बहुत अगली सा डीमन आ जाता है रेंगोकू उसे देखकर फ्लेम ब्रीधिंग की फर्स्ट पॉम यूज़ करता है और एक ही वार में उस डीमन की गरदन को काड़ दीता है तब भी रेंगोकू को भनक लगती है कि ट्र बेंच में उड़ना शुरू कर देते हैं वाई लिटरली ये तो फैन मन गए और ये रेंगोकू से उसके ट्रेइन करने की रिक्वेस्ट करने लग जाते है और रेंगोकू उने ट्रेन करने के लिए मान जाता है और ये नहीं जानता था ये ये डीमन्स तो बस एक मेगी मेगी जैसे लग रहा है और बोलता है अगर तुमने मेरा काम कर दिया तो तुम्हें भी बहुत अच्छे सपने आएंगे और वो डीमन इस कंड़क्टर को सुला देता है इसके साथ चार बच्चे भी होते हैं और ये भी अच्छे सपने देखने के लिए कुछ भी करने क त्यार इस डीमन का ब्लड डीमन आर्ट ये ही होता है कि ये किसी भी इंसान को जिंदगी भर के लिए सुला सकता है जिसमें वो खुद ही मर जाते हैं और साथ ये विक्टिम को उसका पसंदीदा सपना भी दिखा सकता है डीमन उन सबी बच्चों से बोलती है तो मैं अपने उसे अपने छोटे बाई बहन दिखाई देते हैं और दोड़ कर उन्हें गले से लगा लेता है फिर वो उसे अपने गहर लेकर चले जाते हैं जहां तांजिरू का पूरा का पूरा परिवार जिंदा होता है वापिस से तांजिरू को पहले कुछ भी समझ में नहीं आता कि और फिर वो सोचता है, एक मिनिट, मीरी फैमिली का मरना, क्या यह सब कुछ एक सपना था, हकीकत क्या है, क्या है, क्या सब कुछ यह भी चल रहा है, यह भी सपना है, पर इस सपने में, अभी तक इसे नैजो को दिखाई नहीं दी, और सब की सब घहरे सपने में चले जाते हैं तभी Zenitsu सपना देखता है कि ये फूलों के गाड़न में नेजूको के साथ घुम रहा है और बहुत खुशी से अपनी जिन्दगी को जी रहा है और Inosuke देखता है कि अब ये एक हाशिरा बन चुका है लेकिन इसके डैड को कोई खुशी नहीं होती उसके डैड बोलते है तो क्या हो गया तुम अब भी निकम में ही हो रेंगो को बताता है कि उसके डैड भी एक हाशिरा पर एक दिन ये सब कुछ छोड़ चाड़ कर आ गए ये सपने की दुनिया बहुत चोटे होती है और एक चाकू की हल्प से ये लड़की उस सपने से निकल कर रेंगो को की इनर सोल में पहुंच जाती है जहां चारों तरफ आग लगे हुई थी और इसे रेंगो को को कोर बिल जाता है और इस तरफ तांजिरो अपनी फैमिली के साथ दूबारा से जीना शुरू कर देता है लेकिन कहीं भी नैजुको नहीं होती और फिर ऐसे ही एक दिन तांजिरो पानी बरने के लिए जाता है नदी के किनारे और तभी उसे पानी में अपनी परचाई न जरातिया जो कहती है जाग जाओ, तुम्हें हकेकत में वापस आना होगा इससे तांजिरो को येकीन आ जाता है कि ये सबकुछ जो अभी चल रहा है ये सबकुछ एक सपना है पर इसे ये नहीं पता उता है ये असलियत में कैसे वापिस आएगा और तबी नैजुको की नीद खुल जाती है और अपने बॉक्स से भाराती है नैजुको भारा कर हलातों को देखती है और तांजीरो को जगाने की कोशिश करती है पर तांजीरो नहीं जाता और नैजुको को गुस्सा आजाता है और अप पूरी की पूरी फैमिली भी वहाँ पर आ जाती है। पर सपने से बाहर निकलने का रास्ता उसे नहीं मिल रहा था। और अपने डैड की बात मानकर तांजिरो अपनी तलवार को उठाने के लिए आता है तांजिरो दो सेकेंड के लिए कुछ सोचता है और फिर उसे समझ में आता है कि बाहर कैसे निकलना है और काफी सदा रिस्क लेकर तांजिरो अपनी तलवार से अपनी ही गरदन को काट लित सिरफ यही चाहते थे कि एन्मो भी इन्हें अच्छे सपनों की दुनिया में भीचते ताकि सपनों में ही सही ये लोग घुश तो रह पाएं और ये लोग तांजिरो से फाइट करने के लिए आगे बढ़ते हैं पर तांजिरो उन्हें बहुत असानी से हराकर बेहोश करते दे कि उसके ब्लड आर्ट से कोई बच निकला है पर ये उस पर जादा परिशान नहीं होता तांजिरो फिर उस डीमन पर वाटर बीधिंग का टेंथ फॉर्म कॉंस्टेंट फ्लक्स यूस करता है पर एन्मो उसे अपने पास नहीं आने देता और बार बार अपने ब्लड डीमन दिखा रहा था तुम्हें वो पसंद नहीं आया क्या तांजीरो अच्छा चलो ठीक है मैं तुम्हें एक ऐसा सपना दिखाता हूं जिसमें तुमारे फादर जिंदा हो ये सुनकर तांजीरो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है पूतनी के तुनी बच्ताब और फिर ए एनमू के पास आता है और एनमू इस बार तांजीरो को एक नाइट मेर दिखाता है जिसमें उसकी फैमिली के मेंबर्स उसे कोस रही थे कि तांजीरो उस दिन उस बुड़े की घर क्यों सोया और अपनी परिवार को अकेला चोड़कर क्यों गया उससे अपनी फैमिली के लाना शुरू कर देता है ताकि वो ट्रेन के एक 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 इनसान को खा सके और तभी इनसुके भी जाग जाता है और ये भी ट्रेन के उपर आ जाता है तांजरो से बोलता है इनसुके ये पूरी की पूरी ट्रेन अब डीमन बन चुकी है हमें लोगों को बचाना होगा जिस पर इनोसुके बोलता है, मुझे पहले से पता था, लेकिन तुमने लॉड इनोसुके की बात नहीं सुनी, ये सब तुमारी गलती है, और इनोसुके उस डीमन को लोगों को खाने से रोकने लगता है, इधर नैजुको भी अपने डीमन फॉम में आकर ट्रेन में फसे उन लोग पर इनोसुके बाके की तीन डबों को संभाल लेंगे, अब ये दोनों के दोनों डीमन स्लेर से ट्रेन के उपर आते हैं, और इस लॉर्ड इनोसुके ने अपनी ब्रीधिंग टेकनिक का यूज़ करके पहले ही पता लगा लिया था, कि इस डीमन का सिर कहां पर है, और इस ड पर पहुंचते हैं, लेकिन एन्मू बार बार इन पर अटेक करता रहता है, यहां पर एक ड्राइवर भी होता है, जिसे तांजिरो एक सीफ जगा पर पहुंचा देता है, एन्मू अपनी सेंकड़ों आँखों से तांजिरो को सुला देता है, तांजिरो नीन से भार आने के पर एक टाइम ऐसा आजाता है कि उसे सपने और असलियत में फरक ही पता नहीं चलता और ये सच में, रियालिटी में अपने गले को काटने वाला होता है। मुश्किल से लड़कर डीमन को मार मार कर उसके गले तक पहुचता है और आखिर में ये दोनों अपनी कंसेंट्रिशन टेकनीक को यूज करते हैं एक साथ अपलाई करते हैं इनसु के बीश्ट ब्रीधिंग के फोर्थ फाम को यूज करके उस जगा को साफ करता है और फिर ता काखी के लोगों को बचाने के बारे में सोचता है और थोड़ी दिर बाद ट्रेन पलेट कर रुख जाती है और इनसु के तांजिरो को उठाने आता है तांजिरो इनसु के से उस ड्राइवर की हेल्प करने के लिए बोलता है इनसु के साफ मना करते हुए बोलता है उसका ए एन्मू मरते हुए सोचता है कि मैं सच में मरने वाला हूँ, ये कितना बुरा हुआ, मैं तो आज एक इनसान को भी नहीं मार पाया, ये सब कुछ इन डीमन स्लीर्स की वज़ा से हुआ, खास कर ये तांजीरो अकर मुझ में थोड़ी सी भी ताकत बची होती, तो इसे अभी ज से मार देता, ये कितना बुरा सपना है, अपर रेंग के डीमन्स सेकड़ो सालों से, वैसे के वैसे ही हैं, हाशिरास भी उनका कुछ नहीं विगाड़ पाते हैं, और ये सब सोचते सोचते एन्मू की मौत जाते हैं, और रेंगोकू तांजीरो से कहता है, ट्रेन में बैठे सबी लोग सही सलामत है, तो मैं चिंता करने की जोट नहीं है तांजीरो, सब कुछ सही चल रहा था, पर तब ही हाँ पर कोई आ जाता है, रेंगोकू और तांजीरो देखते हैं, कि अपर लेवल ठीका, अकाजा वहाँ पर आ चुका है, अकाजा वहाँ पर आते ही तांजीर रेकड़ो सालों तक जिन्दा रह पाओगे। पूरी कोशिश करता है ये अपने सारे के सारे ब्रीधिंग फॉर्म्स यूज़ करता है पर अकाजा पर कोई भी असर नहीं होता है। रेकड़ो कोशिश करता है लेकिन अकाजा अपना एक पंच रेंगोकु की बॉड़ी के आर पार कर देता है और बोलता है रेंगोकु इससे तुम्हारी मौत पकी है अब भी तुम्हारे पास मौका है डीमन बनने के लिए हां कर दो यार। रेंगोकु को अपने बच्पन की यादा दिया जब उसकी मौम ने उससे पूछा था कि तुम जानते हो कि तुम इतनी ताकतवर क्यों पैदा होई हो ताकि तुम कमजोरों की हेल्प कर सको। तुम्हें अपनी इस ताकत का इस्तमाल कभी भी इंसानियत को नुकसान पहुचाने के लिए नहीं बलकि उनकी हैल्प करने के लिए करना है। निकल नहीं वाला होता है जिसे देखकर अकाजा और भी ज़्यादा डर जाता है लेकिन रेंगो को उसे भागने नहीं देता अब तांजिरो और इनसु के भी रेंगो की हेल्प करने के लिए उसकी तरफ बढ़ते हैं लेकिन आखिर में अकाजा अपने दोनों के दोनों भाग रहा सूरत से बचकर भाग रहा हूं और वैसे भी ये लड़ाई मैं जीत चुका हूं तांजिरो चिलाता है रेंगो को नहीं हारा समझे तुम उन्होंने आखरी तक लड़ाई की और सब को प्रोटेक्ट किया ये जीत उनकी हुई है इसके बाद तांजिरो जोरो से र मिलेगी मेरा एक चोटा भाई भी है और तुम्हें उसे एक संदेश देना है उसे बोलना कि वो हमेशा अपने दिल की सुने और मेरे फादर से जरूर कहना अपना ध्यान रखें और मैं चाहता हूं कि तुम लोग मुझसे भी बहुत जादा स्ट्रॉंग बनो मुझे तुम पूरा भरोसा है और ऐसे ही बात करते करते सूरज निकल आता है और अपने आखरी मुमेंट्स में अपनी मदर दिखाई दीती है और वो उनसे पूछता है मॉम क्या मैंने ठीक हिया मैने अपनी जिमेदारियां ठीक से ने भाई ना मुझे तुम पर बहुत कर्फ है रेंगो पुखुश हो जाता है और स्माइल करते ही फ्लेम हाशिरा रेंगूकू की मौत हो जाती है तांजीरो और जेनिट्सू जोर जोर से रोने लग जाते हैं इनो सुके उन्हें रोने के लिए डाणता है लेकिन आखिर में खुद पर कंट्रोल नहीं पाता और ये भी रोना शुरू कर दीता है रेंगूकू का काजू बैक रो भी उसे दीकर रोने लग जाता है और एक ही करकर सभी हाशिरास इस खबर को सुनते हैं कि रेंगूकू की मौत हो चुकी है मास्टर ये खबर सुनकर और अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छे लगी तो प्लीसी से लाइक जरूर कर देना और कॉमेंट भी जरूर कर देना तो ठीक है गैस जरूर मिलते हैं अगली वीडियो